अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वतना घंटी बजा देना, ताके जब मैं ओनलाइन आऊ, तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजा देना पेनपी लेटेश्ट अपडेट के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे, यूपी टेट 2020 को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है, यूपी टी इटी में इस बार हुए दो बदलाओ, जानिये कब से शुरू होंगे आविदन, जी हां दोस्तों बहले हमारा 2021 का साल चल र जी हां दोस्तों मतलब अगर आप टिपपड़ी भी कर देंगे न तो आपके खिलाफ नोटिस चारी हो जाएगे, इस अपडेट को भी हम आपके सामने रखेंगे, डेलर डिस्कूटनी रिजल्ट 2021 देखेंगे, रतिये समस्टर और बैक पेपर परिच्छा की तारीख क्या ह हो सकती है, बैक पेपर में दोस्तों फर्द समेश्टर बैक पर सेकेंड समेश्टर और चतुर समेश्टर बैक पेपर सब कुछ हम इस वीडियो में कवर करेंगे, चलि दोस्तों कुछ पहले बड़ी अपडेट को हम आपके सामने रखेंगे नहीं तो फिर आप परिसान होग जी यहां दोस्तों मतलब ऐसे समय में जब कोई इंसान किसी की जान बचा रहा है तो उस पर केस ठोग दिया जा रहा है इस अबडेट को भी हम आपके सामने रखेंगे जी यहां दोस्तों हो सकता है कि कल को जरूरत आपको ऑक्सीजन की पढ़ जा और कोई आपको बंदा ऑक्सीजन दे दे लेकिन उस पर ही केस करेंगे तो क्या आने वाले समय में कोई ऑक्सीजन आपको प्रोवाइट कर रहेगा उसके बाद इस नोटिस को जरा आपके सामने रखते हैं देखे दोस्तों पंचाय चुनाओ की जो काउंटिंग है वो कल होगी वैसे ही यह खबर आप तक पहुँच चुकी होगी देखे अपडेट से सुप्रीम कोर्ट ने यूपी पंचाय चुनाओ की मदगरना की इजाज़त दे दिया है रवी वार से सुरू हो जाएगी मदगरना मतलब कल मदगरना सुरू होगी उसमें दोस्त भया कोई टीचर थे उन्होंने क्या कोश्ट कर दिया देखे इस अपडेट को जरा देखे उन्होंने क्या कहा था कि कोर्ट के खिलाप उन्होंने क्या बोला कि खुद वर्चुवल कोर्ट चला रहे हैं और हमको बता रहें कि मत गड़ना डूटी कर दो कोई दिकत नहीं होगी। इसलिए नेता लोग इजञत नहीं करते हैं। जान दोस्त, यह बात कही जारी कोड के किराफ की। भया इसलिए कोई उजञत आजकल नहीं करता नेता कोड की। जान रहे हैं दोगला हो तुम आज देश की नया ब्योस्ता से विजवाट उठ गया वारे सुप्रीम कोर्ट लानत है तुम पर प्रसारित किया गया जिया दोस्तों एक टीचर ने बईया ऐसा कुछ पोश्ट कर दिया तो उन पर कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है जी याँ दोस्तों मतलब आज ऐसी नौबत है नदोस्तों देश में कि 4 लागत जादा केसे से एक दिन में आ रहे कोरोना कि 3,500 जादा लोगों की जाने जा रही है जी यहां दोस्तों और नौबत ऐसी आ गई है हम आपको बता रहें यहां का हाल कि अगर कोई मर भी जा रहा है न तो कोई गाड़ी वाल आने को तयार नहीं है लोगों को साइकल से उठा कर लेकर जाना पड़ रहा डेड़ बॉड़ी इतना डर भी है न कि अब भाई कोरोना से मर गया है अब कोन लेके जाएगा तो सरकारों को इस समय चाहिए कि एक सक्त लागडाउन करें कुछ समय के लिए ताकि कोरोना दोस्तों एक पर कंट्रोल में आते और उपर से जो टीचर बेचारे डरे हुए हैं कम से कब इनको कुछ दिन के लिए छुट्टी दे दी जाए अगर किसी टीचर को लग रहा है और कि उनकी जान जा सकती तो उनको छुट्टी क्यों नहीं दी जा सकती 700 से ज़्यादा टीचरों की जाने जातों की अब तर कुरोना वारिस के कारण तो क्या इनको छुट्टी ने मिल सकती है मतलब होता है ना गाइस चिला चिला के टीचर कह रहे हैं कि हमें बचा लो उमीद थी सब को सुप्रीम कोर्ट से कि भईया मत करना टाल दी जाएगी इस्टे हो जाएगा जी आँ दोस्तों आपने देखा होगा कि डिलेट का पेपर इस्टे हो गया वैसे डिलेट की डेट सीटी नहीं आई थी तो यूपी बॉर्ट पर इच्छा दोस्तों इस्टे हो गया मतलब सभी बच्चों का मतलब जो पेपर इपर होने वाला तो उसको इस्टे कर दिया जाता है जब कि आपको पता है कि किसी भी सेंटर पर अगर आप एक्जान देने जाएगे तो कम से कम दो बच्चों की बीच में डिस्टेंस दोस्तों मेंटिन की जाती है ठीक है करोना का समय काफी डिस्टेंस मेंटिन की जा सकती है परिच्चा कराए जाता है लेकिन परिच्चा को टाल दिया जाता है लेकिन इसी बीच मत गड़ना होगी आपको पता है कि जब कल चुनाव की काउंटिंग की जाए उसके बाद जो भी पार्टी जीट फार होगी तो पार्टी जस्न होना है बले दो स्पोर्ट की कितने सक्त नियाम हो लेकिन करने वाले लोग करेंगे क्या कोरोना केसी तियांते नहीं बढ़ेगा क्या इसको रोका नहीं जा सकता था मतलब आप ये समझ लीजे अगर कल चुनाव की मत गड़ना रोक दी जाती तो क्या ऐसा कोई पहार तूट पड़ता कि इतना ज़्यादा जरूरी है कि नहीं बीज़ें कल के कल इसको करना है भगवान जाने इस अपडेट को पहले हम आपके सामें रखते हैं यूपी में आक्सीजन के लिए तरड़ प्रे मरीजों की जान बचाने वाले यूवक पर ही मुकदमत दर्ज हो गया अपडेट जरा देखिए कोरोना संकर्मण में लाचारी और वेवसी का आलम हर रोज देखने को मिल रहा है दवा की जरूरत हो या फिर अक्सीजन की सिश्टन की कमी के आगे हर कोई मजबूर है ऐसे ही लोगों की मदद करने वाले कुछ लोगों आगे आएं कोई उनके लिए खाना पहुचा रहा है तो कोई सिलंडर लेकिन संकर्मण के इस दौर में जरूरत मंदों की मदद करना भी मुसीबत से कम नहीं है जरूरत मंदों की मदद के लिए आगे आ रहे लोगों पर भी सौास विवाग नकेल कतरा है यूपी के दोस्त जौनपुर में ऐसा ही एक मामला सामने आया है लोगों की जान बचाने ये वाले प्यत्ती पर ही प्रसासन ने गाद गिरा दी कल तक दर्जनों मरीजों को अपने पैसों से अक्सीजन मोहिया करा कर जान बचाने वाले अबुलन्स मालिक पर ही पुलिस में मुकदमा दर्ज कर दिया नगर कोतवाली में S.E.M.S. की तहरीर पर मुकदमा दर्ज करा गया है इतना ही नहीं अबुलन्स मालिक की गिरफ तारी में पुलिस लगाता है उसके गर पर दबित दे रही है मतलब सोचिए जो बंदा जान बचा रहा था आज उस पर केस हो गया है आरोप लगा है कि कोरोना मा मारी फैला रहा था गिये CMS की इस कारवाई से निश्य तोर पर न जाने कितने लोगों की जिन्दगी खत्रे में पड़ गई ऐसे मैं आप कौन समाज सेवा के लिए हिम्मत जुटाएगा जी आँ दोस्त ये बहुत ही बड़ी अपडेट इसको आप लोग वीडियो को सेयर करिये एक अपने दोस्तों के साथ ने तो अगर कोई बंदा आपकी मदद करता है ना जब सोचे का भईया फुलीसी मेरे पीछे पड़ जाएगी तो हम त्यों करें आगे के अपडेट जरा देखिए जानकारी के नुसार जिला स्पताल में मरीजों की ठीक है ताता लगा था अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी होने के कारण मरीजों का इलाज समय से नहीं हो पा रहा था जी आँ दोस्त अगर आप किसी भी होस्पीटल में जाये ना अगर आपको बेट खाली ना मिले तो याद रखिएगा कि वह यह सरकार की कहीं ने कि कमी है सरकार का मतलब कंट्रोल नहीं रहा गया ने तो हॉस्पीटल में बेट तो खाली होती आपको पता होगा सरकार सब कुछ प्रैविटाजेशन कर रही थी आज सभी को सरकारी अस्पताल ही याद आ रहे याद रखिएगा गाई इसलिए कहते कि कुछ भी सरकार अगर प्रैवेट को बेच रही है तो यह आपके साथ धोका है मुसीबत के समय लोगों को सरकारी ही होस्पीटल याद आते फिर किसी को प्रैवेट नजर नहीं आता प्रैवेट वाले तो भाईया लूटम लूट मचा रखें अगर आप जाएं तो हो सकता है कि आपकी जिद्दगी बर्की कमाई एक हफते में निकल ली जाए प्रैवेट हॉस्पीटल की तरफ से देखे दोस्तों मरीजों की को मतलब जबीन पतर अडबता देख कर नगर के आया पूर मोहले का निवासी वा प्रैवेट एमूलेंस अंचालक विक्की अगरारी खुद अपने इस्तर से अक्सीजन की ब्यूस्था करके मरीजों को अक्सीजन देने लगा विक्की के अनुसा कि माना जा रहा है कि किरकरी होने से नाराज सीमस ने देड़ साम नगर कोतवाली में मां मारी फैलाने का मुकदमा दर्च करा दिया तो गाइस यह सब चीजे हो रही है देश में अब आने वाले समय में आपको जब वोट करने घर से निकले ना बहुत चीजे ध्यान में रख फिर काफी पार्टिस होती रहेंगे साधी विवा जो इसमें चल रहा है ना बहुत ही खतर ना के हो सके तो आप लोग सुरच्चित रहेंगों तो बैतर होगा तो उसके बाद एक और अपडेट आए एक बड़ी खुशकव गई है देखिए दोस्तों कोरोना मरीजों को राहात के लिए सीम योगी का अदेश है आक्सीजन सिलेंडर लेकर जा रहें लोगों को रोका ना जाए जी आँ दोस्तों अगर आपको कुलिस परिसाम कर रहें या कोई भी कर रहें तो भईया ये योगी जी के तरफ से एक बड़ी अपडेट है जी आँ दोस्तों कभी कभी सरकार अच्छे काम भी करते हैं तो उसकी तारीच भी होती है अपडेट किया कि मुख्यमंद्री योगिया दितनात ने सभी डियम हुआ SP से काया कि यदि कोई ब्यक्ति किसी मरीज के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर की रिफिलिंग के लिए जा रहा है तो उसे यथा संभोग सायोग किया जाए उसे रोका बिलकुल भी ना जाए मुख्यमंद्री ने सनिवार को COVID-19 की सिती की समिच्छा करते हुए हुई बैटक ने कहा कि मरीज के परिजनों के साथ सवेधन सील बेवार किया जाना अपेच्छित है हमारा सायोग पोड़ रवया परिजन के लिए इस आप्डाकाल में बड़ा संभल होगा हेर्पलाइन में सेवाए दे रहे कर्मियों को समचित जानकारी दे अस्पताल में बरती मरीजों के परिजनों को दिन में कम से कम एक बार उनके मरीज के स्वास्त की जानकारी जरूर दी जाए स्वास्त मंत्री इस ब्योस्ता को सुनिश्चित करा है तो गाइस ये बड़ी अपडेट है और मत गड़ना इस्तल पर रैपिड एंटीजन टेस्ट की बेऊस्ता रहे तो चलिए ठीक है जो हो रहा हो रहा लेकिन एक अच्छी ख़बर दोस्तों ये थी न देखे काइस आपके बहुत सही जानकारी दे आपको तो कोरोना कोई बहुत बड़ी बिमारी नहीं है अगर आपको समय रहते दोस्तों इलाज मिल गया न तो कभी भी आपकी जान नहीं जाने वाई सोचिए दोस्त हमारे पूर्व प्रदान मंत्री जीमन मोहन सिंग जब उनको कोरोना हुआ अवो एमस में गये इलाज वह सो स्थोकल लोड़ उनकी एज आपको पता होगी न और कितने कम कम एज के लोग आज जान दे रहे है सिंपल ती बात है गई समय से इलाज नहीं हो रह है न तो कोरोना को बहुत ही आसानी से हमारे देश हरा देता है लेकिन आज हमारे देश में होस्पीटल की कमी है अब यह बात आपको मागी पड़ेगी ठीक है आने वाले समय में कभी मंदिर और मचीद किना पर वोट मत करिएगा होस्पीटल याद रखिएगा बहुत से लो यूपीटर के लिए 211 माई को नोटिफिकेशन जारी होना एइ इस बार अब्यर्ती परिचा किंद्र के लिए 3 जिलो का वितल भर सकेंगे इसके अलावा विस विद्यालियों में भी परिचा किंद्र बनाया जाने की संभावना है उत्तर पर्देश में सिच्छाक पातरता परिच्छा यूपीटेट 2020-25 जुलाई को होनी है, इसके लिए आवेधन की प्रक्रिय 18 मैं से 1 जून के बीच होगी, ये दोस्तो अपडेट अपडेट है, यूपीटेट का सेडूल देख लिए 11 मैं को विज्यापन आएगा, आवेधन जो अठारा मैं से सुरू होगा, अंति जूनिक है न, और दोस्तो जो फाइनल आपका रिजल्ट गुसित हो जाएगा, वो 20 अगस को, यूपीटेट की भी पूरी अपडेट हो गई, सुप्रेम कोट ने यूपी पंचाय चुनावक की मदगरना की इजाज़े दे दी, इसी से दोस्तों काफी लोग बहुत इज्या से लगा सकते हैं, ठीक है, मिले के कौर वीडियो में, फिलाल आप देखिए, घर पे रहें, साउधान रहें और बिल्कुल पी पंचाय चिनों की मेड़ में बच जाईएगा, 14 दिन तक दोस्ती याद रखिए, पिछली बर जब आप 14-14 दिन फॉरेंट टाइन थें, तो सब्सक्राइब के सब्सक्राइब करें, तो आप लोग बिल्कुल साउधानी बरत ही एक छूटी सी बिलापरवाई नहीं, तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में, और भी अधिक अप्डेट के साथ, तब तक के लिए, इस्टे कनेक्टेट, गुड़नाइट